जय हिंद साथियों, मैं धीरेन्द्र आज की इस क्लास में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के इस Topic में हम बात करने वाले हैं Direction के सांकेतिक दिशाएँ, जो हमारा इस Topic होगा या इसको हम कहते हैं Coded direction। और Direction की ये आज ये लास्ट क्लास होगी और इस क्लास के बाद Direction चैप्टर हमारा समाप्त हो जाएगा और उसके बाद हम मिलेंगे एक नए Topic के साथ, जो कुछ भी हो सकता है। आज तो क्लियर नहीं करेंगे क्या होगा, कल की क्लास में आपको मालूम पड़ जाएगा कि हम किस चैप्टर पर अध्ययन करेंगे। ठीक है, देखिए शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और अपनी जो प्रतिक्रिया आपकी है इस Video के बारे में, इस चैनल के बारे में, वो ज़रूर अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। देखिए सांकेतिक जो होता है हमारा, जो सांकेतिक दिशाएँ होती हैं, जो कोडेड इक्वेशन होता है या Coded direction होता है, वो सॉल्व कैसे होता है। तो यहाँ पे हमको कुछ कोड दिया होता है, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है क्वेश्चन में P at the rate Q equal, इसका मतलब क्या है, ठीक है, P at the rate Q, इसका मतलब है P जो है वह Q के 6 किलोमीटर कहाँ है, पूरब में। ठीक है, तो कोड यानी जहाँ पे जहाँ पे लिखा हुआ होगा एट द रेट, उसका मतलब क्या होगा, P Q के 6 किलोमीटर पूरब में होगा। उसके बाद P हैश Q है, हैश का मतलब क्या है, हैश का मतलब ये है, इसमें लिखा हुआ है कि जो Q है, Q P के Q P के 4 किलोमीटर कहाँ है, उत्तर में है। ठीक है, उसके बाद उसके बाद लिखा हुआ है P percentage Q। P percentage Q का मतलब क्या है कि Q P के 12 किलोमीटर दक्षिण में, ठीक है। तो ये जो कोडेड इक्वेशन है या कोडेड हमारा जो Direction है उसका मतलब आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो इस अकॉर्डिंग हम क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। अब यहाँ पे पूछ रहा है, कह रहा है कि यदि A at the rate B comma B hash C comma C percentage D, तब डी ए से कितनी और किस दिशा में है। आप सभी लोग इसको सॉल्व करिए और बताइए कि जो यहाँ पे क्वेश्चन है इसका आंसर, करेक्ट आंसर क्या आएगा। देखिए चलिए हम आपको सॉल्व करके दिखाते हैं।
देखिए कह रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि ए एट द रेट बी, और देखो यहाँ पे एट द रेट का मतलब क्या है, पी क्यू के छः किलोमीटर कहाँ है, पूरब में। तो ए कहाँ होगा, ए होगा बी के छः किलोमीटर पूरब में। तो बी का पूरब कहाँ होगा, इधर होगा, और अगर दूरी है कितनी, छः किलोमीटर, तो यहाँ पे कौन होगा बताओ, यहाँ पे होगा ए। उस पर बाद कह रहा है बी हैज़ सी, यहाँ पे हैज़ का मतलब क्या है, पी हैज़ क्यू का मतलब है क्यू पी के चार किलोमीटर उत्तर में है। क्यू कहाँ है, पी के चार किलोमीटर उत्तर में है। तो ऐसे ही यहाँ पे सी कहाँ होगा, सी होगा बी के चार किलोमीटर उत्तर में। जो सी है वो कहाँ है, बी के चार किलोमीटर उत्तर में। उत्तर कहाँ होगा, ऊपर होगा, ठीक है। यहाँ पे कौन आ जाएगा, सी, और दूरी कितनी है, चार किलोमीटर। उसके बाद सी परसेंटेज डी, यहाँ पे कह रहा है पी परसेंटेज क्यू का मतलब क्या है, क्यू पी के बारह किलोमीटर दक्षिण में है। क्यू कहाँ है, क्यू पी के बारह किलोमीटर दक्षिण में है। तो यहाँ भी क्या होगा, डी जो होगा वो कहाँ होगा, सी के बारह किलोमीटर दक्षिण में। अब डी जो है सी के दक्षिण में होगा तो सी का दक्षिण कहाँ होगा, नीचे होगा। चार तो ऑलरेडी हो चुका है, बचा कितना, आठ और बच रहा है। इसका मतलब ये जो होगा ये कितना होगा, आठ, और कुल जो दूरी होगी वो कितनी होगी, बारह किलोमीटर। और यहाँ पे कौन आएगा, यहाँ पे आ जाएगा डी। तो पूछ रहा है कि डी ए से कितना और किस दिशा में है। डी जो है ए से कह रहा है, कहाँ से, ए से। डी जो है वह ए से कितना और किस दिशा में है, ये पूछ रहा है आपसे। तो देखो यहाँ से देखोगे तो यहाँ पे आपको ट्रायंगल बन रहा है, ठीक है। और ट्रायंगल बनेगा तो पीछे हम पढ़ा चुके हैं कि पाइथागोरस प्रमेय वहाँ पे लगेगा। अब यहाँ पे हम दिशा ज्ञात कर सकते हैं, ये क्या है, पश्चिम है, और ये क्या है, दक्षिण। दिशा जो बीच वाली है वो क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी दक्षिण पश्चिम। अब देखो दक्षिण पश्चिम कहाँ है, फिर एक ही ऑप्शन है, कौन सा, ये वाला, यानी इसका मतलब करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। लेकिन दूरी हमको पता भी नहीं है, लेकिन हम ऑप्शन से भी करेक्ट कर सकते हैं। लेकिन दूरी कैसे निकालेंगे, देखो पहले ध्यान से। ये हमारा क्या बन रहा है, हाँ ये हमारा क्या बन रहा है, ये हमारा क्या बन रहा है, हाँ देखिए, तो हमको यहाँ पे कर्ण का मान निकालना है, ठीक है। जब कर्ण का मान निकालेंगे तो उस कंडीशन में अब क्या होगा, यहाँ पे हम क्या बनाएंगे, पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे। तो कर्ण बराबर क्या होगा, कर्ण बराबर होगा अंडर रूट आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। तो हमारा जो आधार है वो कितना है, वो आठ है, और आठ का स्क्वायर कितना होगा, चौंसठ। ऐसे छः का स्क्वायर कितना होगा, छत्तीस, ठीक है। ऐड करने पर कितना आएगा, हंड्रेड। तो यहाँ पे हो जाएगा कर्ण बराबर कितना हो जाएगा, दस किलोमीटर। यानी इसका जो मान आएगा वो कितना आएगा, दस किलोमीटर, और दिशा क्या आएगी, दक्षिण पश्चिम, ठीक है। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बी हमारा इसमें करेक्ट हो जाएगा। आइए देखते हैं इसमें एक क्वेश्चन और देखते हैं इस टॉपिक के, ठीक है। ये वीडियो इस टॉपिक का लास्ट होगा और उसके बाद मैं जब कल नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करूँगा तो उसमें हम नए चैप्टर से बात करना शुरू करेंगे। ठीक है, देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है इसमें कि P हैश Q बराबर बराबर Q P के 12 किलोमीटर दक्षिण में है, यानी हैश का मतलब क्या है, Q P के 12 किलोमीटर दक्षिण में है। P at the rate Q का मतलब क्या है, P Q के 6 किलोमीटर पश्चिम में है। Q percentage P percentage Q का अर्थ है P Q के 8 किलोमीटर उत्तर में है। तो कह रहा है यदि R has S, T at the rate S, U percentage T, तो U के सापेक्ष S किस दिशा में है। ठीक है, आपसे सिर्फ दिशा पूछ रहा है, दूरी नहीं पूछ रहा है, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ से आराम से हम सॉल्व कर सकते हैं। देखो यहाँ पे कह रहा है आर हैज एस, हैज का मतलब क्या है यहाँ पे, यहाँ पे पी हैज क्यू का मतलब है क्यू पी के 12 किलोमीटर दक्षिण में है। तो एस कहाँ होगा, तो एस आर के 12 किलोमीटर दक्षिण में है। तो एस कहाँ है, आर के 12 किलोमीटर दक्षिण में है। दक्षिण कहाँ होगा, नीचे होगा, तो एस यहाँ पे आएगा और दूरी कितनी है बताओ, 12 किलोमीटर। फिर यहाँ पे कह रहा है कि T at the rate S, P at the rate Q का मतलब क्या है, क्यू पी क्यू के 6 किलोमीटर उत्तर में है। ऐसे टी कहाँ होगा, एस के 6 किलोमीटर पश्चिम में है। ठीक है, तो पश्चिम कहाँ होगा बताओ, इधर होगा, और कितना है, 6 किलोमीटर। तो यहाँ पे कौन आएगा, टी आ जाएगा। ठीक है, ये कितना है, 6 किलोमीटर है। चलिए हम्म, थोड़ा सा कम कर देते हैं ये। ठीक है, अब देखो आगे, उसके बाद फिर क्या कह रहा है कि U percentage T, U percentage T यहाँ पे कह रहा है कि P percentage Q का मतलब क्या है, पी क्यू के 8 किलोमीटर उत्तर में है। तो यू कहाँ होगा, टी के 8 किलोमीटर उत्तर में। 8 किलोमीटर उत्तर कहाँ होगा, ऊपर होगा, और 8 आएगा तो कुछ इतना होगा क्योंकि ये 12 है, तो एक मिनट इसको थोड़ा 12 कर देते हैं बड़ा ये। ठीक है, ये कितना है, ये है हमारा 12 ना। तो यहाँ पे कौन है बताओ, यहाँ पे कौन था, यहाँ पे था आर। ठीक है, तो यहाँ पे कौन आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा यू। ठीक है, दूरी कितनी है बताइए, दूरी है 8 किलोमीटर की ये। तो पूछ रहा है कि यू के सापेक्ष एस कौन सी दिशा में है, यू यू के सापेक्ष जो एस है वह कौन सी दिशा में है, तो यू के सापेक्ष निकालेंगे एस। तो देखो यहाँ पे देखो ध्यान से, यहाँ पे कितना आ जा रहा है, ये दिशा हमारी क्या है, ये दिशा हमारी पूरब है, और नीचे क्या है, दक्षिण है। तो बीच वाली क्या हो जाएगी, दक्षिण पूरब, क्या हो जाएगी, दक्षिण पूरब। ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, option number C. Option number C क्या है हमारा, करेक्ट है। तो मित्रों इस वीडियो में हम कोडेड जो डायरेक्शन है उस पर हम चार बात कर चुके हैं, और इस श्रृंखला में जो हम डायरेक्शन आपको पढ़ाए इस Direction में लगभग हम आठ क्लास हमारी हो चुकी है। आठ क्लास में हम जितने भी Topic के क्वेश्चन बनते हैं, जितने भी टाइप के क्वेश्चन बने हैं, ठीक है, यानी इसमें लगभग आठ टाइप के क्वेश्चन बनते हैं और उन सभी टाइप को पे हम चर्चा कर चुके हैं। लेकिन अगर कोई भी मिसलेनियस क्वेश्चन होता है तो मिसलेनियस क्वेश्चन आपको अगर समस्या करता है तो आप हमारे चैनल पर उसको कमेंट कर सकते हैं और कमेंट करेंगे तो हम चैनल के माध्यम से आपके जितने भी डाउट हैं उसको ख़त्म कर देंगे। और हाँ, अगर आपको कोई भी समस्याएं हो रही हैं किसी सब्जेक्ट में या मैथ में या हमारे जो अन्य सब्जेक्ट चल रहे हैं हमारे चैनल पर उस पर कोई समस्या हो रही है तो आप उसके लिए आप जा कर के चैनल पर कमेंट करिएगा, उसकी सारी समस्याएं आपको तुरंत ख़त्म करवा दी जाएंगी, ठीक है। और अगर कुछ समस्याएं हैं मतलब हमारे Reasoning के Topic में, तो आप अगर चाहो तो कमेंट कर लीजिए या फिर चाहो तो आप हमारे नंबर के साथ भी या मोबाइल नंबर के साथ भी हम संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। तो कमेंट करेंगे तो कमेंट बॉक्स में आपको हम अपना मोबाइल नंबर प्रोवाइड करवा देंगे। तो आज के इतना ही रखते हैं और कल शुरू करेंगे एक नया चैप्टर एक शानदार तरीके से, जहाँ से आपके सभी डाउट ख़त्म हो जाएंगे, ठीक है। नमस्कार, धन्यवाद।